नमस्ते बच्चों कैसे हो आप सब आज हम पढ़ेंगे CBSC NCRT क्लास 3 की एक पोएम What's in the mailbox? यह कविता mailbox के बारे में है की mailbox क्या है? यह कविता में एक बच्चा है उसके घर पोश्टमेन आता है letters लेकर वो उसके parents के लिए होते है तो चलिए बच्चों पढ़ते हैं इस पोएम को What's in the mailbox? Most always when the postman comes with letters 2 और 3 they are for my mother or my dad but never one for me एक बच्चा है वो कहता है कि जब भी डाक्या आता है letter लेके उसके पास 2 या 3 letter होते है वो या फिर मेरे मम्मी के लिए होते है या मेरे पापा के लिए फिर वो सोचता है कि मैं भी letter लिखूंगा और जिसको मैं अपने दोस्तों को भेजूंगा तो मेरे दोस्त letters के बदले में answers करेंगे वो मुझे भी letter भेजेंगे जिससे मुझे भी letters मिल जाएंगे तो बच्चो ये थी आपकी poem what's in the mailbox अब हम करेंगे इसके word meanings words यानि की क्या है in यानि की में mailbox यानि की mailbox most यानि की अधिकांस always यानि की हमेशा when यानि की चब postman यानि की डाकिया get यानि की पाना comes यानि की आता है letters यानि की पत्रों 2 यानि की 2, 3 यानि की 3 my यानि की मेरे, mother यानि की मा, dad यानि की पापा never यानि की कभी नहीं going यानि की जाना, right यानि की लिखना सम यानि की थोडा धन यानि की बाद में फ्रेंडस यानि की मित्रों आंसर यानि की जवाब तो बच्यो ये थे आपके वर्ड मिनिंग्स अब हम करेंगे टेक्स्बूक सोल्यूशंज और क्वेस्टन आंसर topic solutions Reading is fun Question first, who does the postman bring letters for? डाक्या किसके लिए पत्र लाता था? आंसर है, the postman brings letters for the child's mother or father डाक्या कवी के मा या पापा के लिए पत्र लाता था Q2. Does the child ever get a letter? क्या बच्चे को कभी पत्र मिला? आंसर है, no, the child never gets any letter नहीं, बच्चे को कभी कोई पत्र नहीं मिला Q3. What does the child decide to do? बच्चे ने क्या तई किया? आंसर है, the child decides to write letters to his friends बच्चे ने उसके मित्रों को पत्र लिखना तई किया Talk time Q1. Have you written letters? क्या आपने कभी पत्र लिखे है? आंसर है, yes, I have written letters हाँ, मैंने पत्र लिखे है Q2. Who have you written to? आपने किसको लिखा? आंसर है, I have written letters to my uncle and cousins मैंने मेरे चाचा और चचरे भाईयों को पत्र लिखे Q3. Who would you like to write to today? Why? आप आज किसको पत्र लिखना चाहेंगे? क्यों? आंसर है, today I would like to write to one of my friends, her name is Asha I want to write to her because today is her birthday आज मैं मेरे मित्रों में से एक मित्र को पत्र लिखना चाहूंगी, उसका नाम आशा है मैं उसे लिखना चाहूंगी क्योंकि आज उसका जन्म दिन है Read this letter carefully यह पत्र ध्यान से पढ़िये देवु has written a letter to his grandfather thanking him for a birthday gift देवु उसके दादा जी को जन्म दिन के तौफे के लिए शुक्रिया अदा करने के लिए पत्र लिखता है ओम एपार्टमेंट दर्या गंज वरोद्रा 390001 25th January 2021 Dear Grandfather, Thank You for the Beautiful Book of पंचतंत्र स्टोरीज प्यारे दादाजी, पंचतंत्र कहानियों की सुन्दर पुस्तक देने के लिए धन्यवाद You will be happy to know that I read one story every day आपको यह जानकर खुशी होगी कि मैं हर दिन एक कहानी पढ़ता हूँ With love, Devu प्रेम से, Devu Let's write Question, first, now write a letter to your friend telling her about your school अब आपके दोस्त को पत्र लिखो आपकी स्कूल के बारे में You can use some of these words आप यह शब्दों का उप्योग कर सकते है Flat No.3A, Sector 2 वैशाली एपाटमेंट एहम्दाबाद 3-800-01 10th February 2021 Dear Mamta, I am going to tell you about my school प्यारी Mamta, मैं तुम्हें मेरी स्कूल के बारे में बताने चाह रही हूँ The name of my school is Saraswati School मेरी स्कूल का नाम Saraswati School है My school has a big building मेरी स्कूल एक उंची इमारत है There are several classrooms in it इसमें कई क्लास है About 1000 children study in this school लगबग 1000 बच्ची इस स्कूल में पढ़ते है Each classroom has a big blackboard हर एक क्लास में बड़ासा blackboard है The teachers write on it शिक्षक उस पे लिखते है The pun rings the bell चप्रासी घंटी बजाता है With love you are lovingly मिताली प्रेम से तुमारी प्यारी मिताली Here are some people who help us Let us try matching यहाँ पे कुछ लोग हमारी मदद करते है चलिए उनको match करते है A postman brings our letters डाकिया हमारे पत्र लाता है A cobbler man's our shoes मोची हमारे जूते की मरमत करता है A librarian works in a library पुस्तकालाई का अध्यक्ष पुस्तकालाई में काम करता है A driver drives a motor vehicle Driver car वाहन को चलाता है A dramatist writes play नाट्यकार नाटक लिखता है A teacher teaches in a school चिक्षक स्कूल में पढ़ाते है A nurse looks after patients Nurse दर्दियों की देखवाल करती है A musician plays musical instruments संगितकार संगित के उपकरणों को बजाता है An astronaut travels in a spacecraft Antrik श्यात्री अंतrik श्यान में सफर करता है A clone max people laugh विदूशक लोगों को हसाता है तो बच्चों ये थी आपकी poem What's in the mailbox? हमने ये पूरी poem पढ़ी इसके word meanings के और exercise भी की मैंने ये वीडियो प्लेलिस्ट में डाली हुई है CBSC NCERT Class 3 हिंदी में ये प्लेलिस्ट का लिंक मैंने description box में और I button में दे दिया है तो ये वीडियो पूरी जरुर देखना दोस्तो मेरी YouTube चैनल के MP Education को सबस्क्राइब करे मेरे वीडियो लाइक करे और अपने दोस्तों के साथ शेर भी करे और बेल आइकन को प्रेस करना मत बुलिएगा दोस्तों ताकि नए वीडियो की notification आपको मिलती रहे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद बाई बाई फ्रेंड्स